पानी की दिक्कर, पानी की कमी, गरीब के जीवन की, महिलाओं के जीवन की, सबसे बड़ी चुनोतियों में से हेख हैं, और आजादी के 75 साल के बाद भी हैं, किसान को भी, छोटे किसान को खास कर, पानी के बिना बहुत दिक्कते हैं, हमारी सरकार के प्रयासों से आज, देश में करीब करीब नव करोड ग्रामिर घरों में, नल से जल पहुचने लगा है, और इस में से करीब करीब पाँच करोड से जादा, पानी के कनेक्शन, जल जीवन मिशन के तहट, पिछले दो वर्ष में दिये गए हैं, अब बजेट में गोशना की गई हैं, कि इस साल करीब, चार करोड ग्रामिर घरों को, पाइप से पानी का कनेक्शन दिया जाएगा, और जब ग्रामिर घर की बात आती है, तो उसमें अधित्तम समाच, किसानी से जुड़व होता है, खेत के काम से जुड़ा होता है, उसका समय बचेगा, माता और बहनों का समय बचेगा, वो कर्षी के समय में अपना योगदान देपाएगी, इस पर पानी पहुचाने के लिए, घरों में पानी, मेरी माता और बहनों को कर्ष से मुक्ति दिलाने लिए पहले करीब 40,000 करोड से ज़्यादा खर्च किया था अभी 60,000 करोड रुपिय से ज़्यादा खर्च किये जाएंगे कभी हमारे देश में हमारी माताओं बहनों को गाओं को पानी के लिए एक लाग करोड रुपिया खर्च करके आगे बढ़ना इस छोटे दिर्णे नहीं है देश के अलग-अलग हिस्सों में नदियों को लिंक करने के अनेक प्रस्ताव इस बजेट में है विशेश रुप से केर बेतबा को लिंक करने के लिए जो हजानों करोड रुपिय का प्रावधान किया गया है उससे यूपी और एनपी के जो बुंदेल खन छेत रहे हैं हम रानी की जासी का गर्व करते हैं ना उस बंदिल खन की बात कर रहा हूं जिस खाजू राहों की चर्चा करते हैं मैं उस बंदिल खन की बात करता हूं वहां की तस्वीर बदल देवाले पानी के अभाव में वहां के किसान के नौजवान बेठे रोजी रोटी के लिए कभी गुजरात कभी महराश्टर केरल तमिलाडू तक जाना पड़ता है यह केन बेत्वा योजना किसान के जीवन में खेती में तो बड़ाव लाएगी लाएगी किसान की जीवन में बड़ाव लाएगी